धनु राशि, मैं आपको बताने वाली हूँ मार्च का महीना आपके लिए कैसा रहने वाला है। मार्च के मंथ में आपके लिए क्या प्रिकॉशंस हैं, कहाँ केयरफुल रहना है और कहाँ आपके लिए खुशियाँ आपका इंतजार कर रही हैं। दोस्तों, धनु राशि Sagitarious, इनके लिए मार्च के महीने में जो लकी नंबर है वो आपका लकी नंबर होगा नाइन और आपका लकी कलर होगा व्हाइट। तो आप जो कुछ भी कार्यक्रम करते हैं, आप इस मंथ में जो भी काम करने जा रहे हैं या करने वाले हैं, तो यदि आप इन दोनों नंबर्स को ध्यान में रखकर, दोनों चीज़ों को, nine number and white colour, इन दोनों चीज़ों को ध्यान में रखकर करते हैं, ध्यान में लेकर चलते हैं, अपने साथ लेकर चलते हैं, तो सक्सेस मिलने के पूरे चांसेस हो जाते हैं। इस मंथ में आप कोशिश करेंगे कि सबके साथ तालमेल बिठाकर चलें, पर आपका तालमेल बैठ नहीं पाएगा क्योंकि आप खुद भी कुछ ऐसी परेशानियों में उलझे रहेंगे, ऐसे आपके टेंशन रहेगा, आपको ऐसा तनाव रहने वाला है कि आप लोगों के साथ तालमेल नहीं बिठा पाएंगे। आपकी जो छोटी मोटी बातों को लेकर आपको जो तनाव होने वाला है, उस तनाव के कारण आप मेंटल टेंशन के कारण आप बहुत थकान महसूस करेंगे और उसी थकान के चलते आप लोगों के साथ के साथ you will not be able to pace up with the people, उनके साथ तालमेल बिठा पाने में आप असमर्थ रहने वाले हैं। तो सब सीधी सी बात है, इतना टेंशन लीजिए ही मत ना, इतना तनाव मत कीजिए कि आपको थकान महसूस होने लग जाए। कम लीजिए, क्योंकि होना तो वही है जो लिखा होता है। तो कुछ बातें भगवान के लिए भी छोड़ दीजिए, इतना टेंशन मत लीजिए। हालांकि इस महीने में आपके स्पाउस या आपके पार्टनर जो भी हैं वो बहुत कोशिश करेंगे कि आपके टेंशन्स को कम करते रहें, पर फिर भी सक्सेसफुल नहीं होने वाले हैं। सक्सेसफुल तभी हो सकेंगे जब आप खुद अपनी टेंशन्स कम करेंगे। तो इसलिए दोस्तों, ये जो महीना है धनु राशि के जातकों के लिए खासकर, मेन तो उनको मैं यही बोलूँगी कि वो थोड़ी अपनी टेंशन्स पे कंट्रोल करें और जिस कारण उनका हेल्थ भी डाउन ना हो और जिस कारण रिलेशंस विद the people ठीक रहे। वैसे भी होली आ रही है तो होली की आपको ढेरों शुभकामनाएं। भगवान करे ये होली के रंगों के साथ आपकी मेंटल टेंशन भी उड़ जाए हवा में और आपकी थकान भी दूर हो जाए। Wish you all the best friends. See you soon. Bye.